हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको realme Narzo 20A के जनवरी मंथ के लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट के चेंज लॉग के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हो तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। यहाँ पर Realme वालों ने फाइनली realme Narzo 20A के अंदर जनवरी मंथ का लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रोल आउट कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे realme Narzo 20A का मॉडल नंबर RMX2050 है। देन न्यू अपडेट का जो वर्जन है A.23 है। यहाँ पर Narzo 20A का जो न्यू अपडेट है उसका जो OTA अपडेट का साइज तो मुझे पता नहीं है, मुझे कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों कि इसका OTA अपडेट का साइज कितनी है, तो मैं आपके कमेंट को पिन कर दूंगा। तो ये था दोस्तों realme Narzo 20A का बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं क्या फीचर्स ऐड हुए हैं, कौन से बग्स फिक्स हुए हैं और कौन से मंथ का सिक्योरिटी पैच मिलता है उसके बारे में। सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर फिफ्थ जैन 2021 का लेटेस्ट एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है, जो कि अच्छी बात है। देन अगले चेंज की बात करें तो ब्लूटूथ के अंदर added Bluetooth handset answer icon. इसका मतलब अगर आप ब्लूटूथ एयरफोन्स, एयरबड्स या फिर ब्लूटूथ वाला हेडफोन यूज करते हैं तो आपको वहां पर कॉल आंसर के लिए एक डेडिकेटेड आइकन मिलेगा जिसके थ्रू आप कॉल आंसर कर सकते हैं। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो सेटिंग के अंदर कुछ ऑप्टिमाइजेशन किया है, जैसे कि optimize the logic of data plan limit. जो डेटा प्लान लिमिट रहता है उसमें कुछ ऑप्टिमाइजेशन किया है जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है डेटा प्लान में। इसके अलावा बात करें ऐप्स के अंदर अपडेटेड फोटोज, फोटोज जो ऐप है उसका लेटेस्ट वर्जन यहाँ पर ऐड किया गया है। देन अगले चेंज की बात करें तो सिस्टम के अंदर fix some unknown issues and improve system stability. इसका मतलब यहाँ पर सिस्टम में कुछ छोटे मोटे बग्स थे उसको यहाँ पर फिक्स किया गया है और सिस्टम स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया गया है जिससे कि और भी अच्छा और बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है सिस्टम में। तो यह था दोस्तों realme Narzo 20A का लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपडेट का चेंज लॉग जो कि जनवरी मंथ का है। दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर मिल गया होगा ये अपडेट तो इसका OTA अपडेट का साइज कितना है ये भी कमेंट में जरूर बताना। अगर ये अपडेट आपको नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए, क्योंकि ये अपडेट हाल ही में रोल आउट हुआ है तो आपके मोबाइल में मिलने में कम से कम वन वीक लग जाएगा। वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों बस इतना ही था इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।